नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका Sarkari job sangam यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप एसएससी जीडी कांस्टेबल परीक्षा का आंसर की कैसे चेक कर पाएंगे। अगर आपने जो है एसएससी जीडी का एग्जाम दिया था तो इस प्रकार से आप आंसर की है जो पूरा डाउनलोड कर सकते हैं और एक एक करके आप चेक कर सकते हैं कि आपके कितने क्वेश्चन इसमें सही हैं और आपने कितने क्वेश्चन गलत किए हुए हैं। अब इसे आप चेक करना चाहते हैं तो चेक भी कर सकते हैं, या फिर इसकी पूरी जो पीडीएफ है जैसे कि मैंने यहाँ पे डाउनलोड करके रखा है, आप डाउनलोड भी कर सकते हैं और किसी के पास इसे शेयर भी कर सकते हैं। तो ये कैसे डाउनलोड करना है, क्या-क्या जो है डाउनलोड करते समय आपको डालना होगा, किस वेबसाइट से डाउनलोड करना है, इसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। SSC GD की आंसर की डाउनलोड करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ, जो इसकी परीक्षा हुई थी 10 जनवरी से लेकर इसकी परीक्षाएं शुरू हो गई थी, जो कि 13 फरवरी तक जो है परीक्षा शुरू यानी चली थी 10 जनवरी से 13 फरवरी के बीच में। तो सबका अलग अलग डेट में जो है इसका एग्जाम था। और आंसर की जो है 18 फरवरी से जो है आप देख सकते हैं आंसर की जो है वेबसाइट पे डाल दी गई है, अपलोड कर दी गई है। 18 फरवरी से लेकर 25 फरवरी तक के बीच में आपको अपना आंसर की जो है चेक कर लेना है। अब हम बात करते हैं कैसे चेक करना है। तो चेक करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन या फिर कंप्यूटर में गूगल खोलना है और सर्च बार में आपको इस वेबसाइट का नाम टाइप कर देना है सरकारी संगम डॉट कॉम। इस प्रकार से आप टाइप करेंगे सरकारी संगम डॉट कॉम। उसके बाद जैसे आप सर्च कराएंगे डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट सरकारी संगम डॉट कॉम की जो वेबसाइट है कुछ इस प्रकार से आपके सामने खुल के आएगी, जिसका लिंक भी आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब यहाँ पे आने के बाद में सबसे ऊपर देख सकते हैं latest job admit card result दिया है, लेकिन यहाँ पे आपको आंसर की चेक करना है तो आपको उसके लिए नीचे जाना होगा। यहाँ पे आंसर की वाले सेक्शन में देख सकते हैं सबसे फर्स्ट नंबर पर दिया है SSC GD constable 2022 answer key. आपको क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे फिर से एक नया पेज खुल के आएगा। तो यहाँ पे आप डिटेल चेक कर सकते हैं जो कि इंपॉर्टेंट डेट वगैरह के बारे में बताया गया है। बाकी आंसर की चेक करने के लिए आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट लिंक मिल जाएंगे। सबसे पहले अगर आप इसका नोटिस डाउनलोड करना चाहते हैं, डाउनलोड आंसर की नोटिस, इसके ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे एक नोटिस आपके सामने सबसे पहले डाउनलोड होके आएगी। तो उस नोटिस में आप पढ़ सकते हैं क्या बताया गया है, सारी यानी सारी चीज़ें इसमें जो है मेंशन की गई हैं। तो अभी ये देख सकते हैं मैंने नोटिस डाउनलोड कर लिया। इसमें बताया गया कि परीक्षाएँ जो है दस जनवरी से लेकर तेरह फरवरी तक हुई थी और जो आपको जो है आंसर की चेक करना है अट्ठारह से लेकर पच्चीस फरवरी तक आपको जो है चेक कर लेना है। अब हम बात करते हैं कैसे चेक करना है। तो उसके लिए ऊपर वाले लिंक पे डाउनलोड आंसर की के ऊपर सामने जो है क्लिक here के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार से पेज आपके सामने खुल के आएगा। यहाँ पे क्या करना है, आपको रोल नंबर डाल देना है जो कि आपके प्रवेश पत्र यानी कि एडमिट कार्ड में देखने के लिए मिल जाएगा। और नीचे जो है पासवर्ड में आपको पासवर्ड डालना होगा। ये पासवर्ड भी आपको एडमिट कार्ड में ही देखने के लिए मिल जाएगा। तो मैं आपको एडमिट कार्ड में दोनों चीज़ें दिखा दे रहा हूँ, उसके बाद लॉगिन करके आपको दिखाता हूँ। अगर आपके पास आपका एडमिट कार्ड यानी कि प्रवेश पत्र होगा तो वहाँ पे आप देखेंगे तो अनुक्रमांक यहाँ पे रोल नंबर दिया गया है, तो आपको यूजर आईडी में आपको इसे डाल देना है और पासवर्ड में यहाँ पे देख सकते हैं परीक्षा के लिए पासवर्ड, तो इस पासवर्ड को आपको पासवर्ड वाले सेक्शन में डाल देना है। तो मैं इसे डाल के आपको आगे दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यूजर आईडी में रोल नंबर और पासवर्ड यहाँ पे डाल दिया। अब नीचे लॉगिन वाला जो ऑप्शन मिलता है आपको सिंपल से इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। तो आप क्या हो जाएंगे, इस पर जो है लॉगिन हो जाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं आप लॉगिन हो चुके हैं और लॉगिन होने के बाद में अगर आप ऑब्जेक्शन किसी प्रकार का करना चाहते हैं किसी भी क्वेश्चन पर तो यहाँ पे रेज ऑब्जेक्शन से कर सकते हैं, लेकिन सौ रुपये प्रति क्वेश्चन पे आपको यहाँ पे पेमेंट करना होगा। तो अगर आप किसी भी क्वेश्चन पे आपको शक लगता है कि नहीं मैंने आंसर सही दिया है तो उस पर आप ऑब्जेक्शन भी कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पे आंसर की चेक करना है तो यहाँ पे नीचे जो है आपको क्लिक here का एक ऑप्शन मिल जाता है, तो आपको क्या करना है, इसी क्लिक here के ऊपर क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद में यहाँ पे देख सकते हैं पूरी आंसर की आपके सामने खुल के आ जाएगी। यहाँ पे जैसे मैं पहला ही क्वेश्चन यहाँ पे दिखा देता हूँ, तो यहाँ पे जो सही आंसर सबसे पहले क्वेश्चन दिया गया है, फिर नीचे चारों आंसर दिए गए हैं। जो आंसर सही है उस पर यहाँ पे देख सकते हैं ग्रीन टिक भी लगा हुआ है और ये ग्रीन कलर में दिया है। और साथ ही जो आपने आंसर दिया है वो जो है यहाँ पे इधर साइड में देखने के लिए आपको मिल जाएगा। यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं जो चूज एन ऑप्शन में, तो लेकिन इन्होंने इसमें नहीं दिया है, तो यहाँ पे कुछ भी नहीं दिखा रहा है, लिखा है not attempt, यानी कि इस क्वेश्चन को इन्होंने नहीं दिया है। उसके बाद नीचे जाएंगे तो यहाँ पे जैसे दूसरे नंबर पे देख सकते हैं दूसरा क्वेश्चन दिया है, उसके साथ ही चारों विकल्प दिए गए हैं, लेकिन इस विकल्प में ये वाला सही था, लेकिन इन्होंने जो है यहाँ पे दूसरा नंबर चूज किया है, तो इसका मतलब है ये इनका जो है गलत है क्वेश्चन। तो इस प्रकार से आप चेक कर सकते हैं कि आपके कितने क्वेश्चन गलत हैं, कितने क्वेश्चन सही है, इस प्रकार, प्रकार से आप जो है पूरा चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे इन्होंने तीसरा जो है सही किया था जब आप इन ये एग्जाम दिए थे, और यहाँ पे चौथा सही है, तो इनका ये भी गलत है। इस हिसाब से जो है नीचे जाएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं इसमें पहला सही है, इन्होंने सही किया जो है पहला है सही किया है, और यहाँ पे जो सही है ये भी पहला है, तो इसका मतलब ये क्वेश्चन इनका सही है। सेम इसी प्रकार से आप नीचे जाएंगे तो इस पांचवें क्वेश्चन में देख सकते हैं यहाँ पे तीसरा सही है और इन्होंने तीसरा सही भी किया है, तो इस प्रकार से ये भी क्वेश्चन का सही है। तो इस प्रकार से आपको आंसर की में चेक करना है कि जो है आपके कितने क्वेश्चन सही हैं और कितने क्वेश्चन गलत हैं, और आप अपने मार्क का भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितने मार्क्स आपके बन रहे हैं। तो इस प्रकार से आप इसे जो है डाउनलोड कर सकते हैं, और अगर आप इसे प्रिंट करना चाहते हैं तो सामने जो है यहाँ पे देख सकते हैं प्रिंट का ऑप्शन मिलता है, प्रिंट करके एज ए पीडीएफ आप सेव कर सकते हैं और किसी को शेयर भी कर सकते हैं। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।